देव उठान ekadashi का त्यौहार हर घर में बहुत ही ज़ोरों से मनाया जाता है, बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन देव हमारे घर में उठाए जाते हैं। चार महीने के लिए देव सोते हैं और फिर चार महीने के बाद जब देव उठते हैं तो सारे मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। तो, तो देव उठान बनाने के लिए हमने एक कटोरी में गेरू और एक कटोरी में हमने यहाँ पर खड़िया को घोल दिया है। तो इसको दस मिनट के लिए इस तरह रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से इसमें घुल जाएंगे, तभी हम अपने देवउठान को बनाएंगे। तो यहाँ पर हम इसके लिए पहले से एक चौक बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने गेरुओं को इस तरह अच्छे से इसके लिए आंगन में इस तरह हम इसको लीप लेंगे। बहुत से लोगों के यहाँ ये गेरू से नहीं बनाए जाते हैं, बहुत से लोगों के यहाँ अलग अलग तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन बहुत से लोगों के यहाँ ये इसी तरह बनाए जाते हैं। हमारे यहाँ भी ये इसी तरह बनाए जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर गेरू से अच्छे से आंगन को साफ़ करके इस तरह लीप लिया है। तो यहाँ पर आप अपने आंगन में इस तरह इसको पहले से लीप लीजिए। तो गेरू का पूजा में बहुत बड़ा महत्व होता है, गेरू शुद्ध माना जाता है और इसके लिए हमारी पूजा में इसको हर जगह यूज़ किया जाता है। तो इस तरह हम इसका एक चौक बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको राउंड शेप में बना लिया है। आप जितना छोटा बड़ा बनाना चाहते हैं उतना छोटा बड़ा आप इसको बना सकते हैं। तो फ्रेंड, देव उठान ekadashi का पूरी दुनिया में बहुत महत्व है। ये पूजा हर घर में ज़्यादातर मनाई जाती है। इस दिन हमारे घर में देवी देवताओं का प्रवेश होता है, सारे मांगलिक कार्य इस दिन से शुरू हो जाते हैं। तो मैंने देखिए इस तरह इस चौक को बना लिया है। अब यहाँ पर ये अच्छे से सूख चुका है, तो हम यहाँ पर अब देवउठान बनाएंगे। तो बहुत से लोगों के यहाँ ये अलग अलग तरीके से बनाया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ ये इसी तरीके से बनाया जाता है। तो मैंने यहाँ पर एक लकड़ी की सीख ली थी, उसको हमने बीच में से कट कर लिया था, उससे ये इस तरह डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाती है। तो यहाँ पर आप चाहें तो इस लकड़ी को चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं और चाहें तो आप इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये चौकड़ी के रूप में ये बनाया जाता है। तो जिस तरह आपको मैं बता रही हूँ इस तरह आप अपने घर में देवउठान बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह हम पहले इसका एक चौकोर सा शेप बना लेंगे। तो बहुत से लोगों के यहाँ ये चावल में पीस कर बनाया जाता है, लेकिन हम यहाँ पर इसको खड़िया से बना रहे हैं। तो अपने अपने रीति रिवाज होते हैं, जो जिसको जैसा बनाना चाहे। तो ये देखिए इस तरह हम इसकी चौकड़ी बनाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह तो चार चार लाइन की हमें यहाँ पर ये चौकड़ी बनानी है। तो वीडियो में आपको दिख रहा होगा इस तरह हम इसकी चौकड़ी बनाते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं पाँच चौकड़ी की ये इस तरह एक लाइन बना लूँगी। तो ये देखिए मैंने दो बना लिए हैं इसकी चौकड़ी। इस तरह देखिए मैंने यहाँ पर पांच चौकड़ी की एक दो दो इस तरह चारों कॉर्नर से ये लाइन बना ली है। तो फ्रेंड अगर आपके यहाँ भी ये बनता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और किस तरह का देवठान आपके यहाँ बनाया जाता है ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये पूजा पाठ हमारे घर में बहुत ही शुभ मानी जाती हैं। तो यहाँ पर आपके यहाँ किस तरह मनाया जाता है, बहुत से लोगों के यहाँ देव उठान ekadashi पर तुलसी विवाह भी किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ ये इसी तरह बनाया जाता है। तो देखिए चार कॉर्नर मैंने इस तरह बना लिए हैं। थोड़ा इसमें बनाने में समय लगता है, लेकिन इस तरह ये अगर हम पूजा पाठ करते हैं तो हमें बड़ी शांति मिलती है, क्योंकि ये त्यौहार हमारे घर में सुख समृद्धि लेकर आते हैं। तो त्योहारों में अगर थोड़ा समय भी लगता है तो कोई बात नहीं होती है। तो ये देखिए मैंने इस तरह ये पूरा देव उठान बना लिया है। अब यहाँ पर हम हल्दी से इस तरह इसके बीच में सेंटरों में इस तरह ये पैर बनाते हैं। तो हाथों की दो उंगलियों के से हम इस तरह इसमें बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए चंदा, सूरज, सतिया, छबरिया, सीढ़ी वगैरह कई चीज़ें बनाई हैं। तो आपको वीडियो में ये दिख रहा होगा कि किस तरह हमने ये बनाया है, देखने में कितना प्यारा लग रहा है। तो इस समय इसमें गन्ने की पूजा का बहुत महत्व होता है। तो यहाँ पर हमने पाँच गन्ने भी लगाए हैं और यहाँ पर एक लकड़ी का पाटा लेते हैं। इस तरह इसमें, इस तरह हम हल्दी से इसमें निशान बना लेते हैं। तो यहाँ पर बहुत से लोगों के यहाँ स्वास्तिक भी बनाया जाता है। तो हम यहाँ पर कुछ सब्जियाँ भी रखते हैं, जैसे मूली, बैगन, गन्ना, सिंगाड़े रखे जाते हैं। ये सब्जी इस समय बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है इस पूजा में, क्योंकि ये सब्जियों की नई नई शुरुआत होती है और ये सब्जियाँ सर्दी के मौसम में काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। तो यहाँ पर मैंने आंवला रखा है, शकरकंदी रखी है, ये चना का साग रखा है। तो ये विष्णु भगवान को काफ़ी प्रिय भी होती हैं और साथ ही साथ जब हमारे सीज़न में कोई नई सब्जियों की और अनाज की शुरुआत होती है तो पहले वो भगवान को समर्पित की जाती है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें रखने के बाद यहाँ पर एक दक्षिणा भी रखी है। तो यहाँ पर ये सारी सब्जी रखने के बाद एक छलनी से इनको ढका जाता है। बहुत से लोगों के यहाँ लकड़ी की डलिया से भी इसको ढका जाता है। तो यहाँ पर हम हल्दी से इसके ऊपर भी इस तरह ये निशान बना लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको ढक देते हैं। इसको ढकने के बाद हम देव को यहाँ पर सुलाने के लिए रख देते हैं और फिर थोड़ी देर बाद हमारे घर में इसको बड़े बुजुर्ग वगैरह पूजा वगैरह करते हैं। तो यहाँ पर हमारे यहाँ लक्ष्मी जी के, विष्णु जी के चरण बनाए जाते हैं। तो गेरू से और यहाँ पर खड़िया से हमारे यहाँ इस तरह चरण बनाए जाते हैं। तो सारे घर के दरवाज़ों के आगे इस तरह के ही चरण बना लिए जाते हैं, जिससे कि भगवान जी जो आए वो हमारे घर में सीधे प्रवेश करें। तो पूरे घर की साफ़ सफाई करने के बाद इस तरह पूरे दिन ये सारी तैयारी की जाती है। तो यहाँ पर हम व्रत रखकर पूरे दिन इस तरह ये त्यौहार बनाकर तैयार करते हैं। तो ये देखिए हमने सारे घर में इस तरह ये चरण बना लिए हैं। तो चलिए अब इसको बनाने के बाद यहाँ पर कुछ तैयारी हमने कर ली है। तो ये देखिए कितने प्यारे चरण बनकर रेडी हो गए हैं भगवान जी के। तो यहाँ पर ये हमारे devthan बनकर रेडी हो गए हैं। तो अब पूजा का समय है। तो घर के सारे सभी लोग यहाँ पर पूजा करते हैं। तो इस तरह पूजन करके हमारे यहाँ पर देवों को इस तरह उठाया जाता है। आपके यहाँ कैसे उठाया जाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।